Okay guys, so we will start with question number 11। इसमें क्या दिया है कि आपके पास uh, uh, तीन रेजिस्टर्स हैं और तीनों है छः ओम्स के, six ohm, six ohm, six ohms के तीन रेजिस्टर है और पूछ रहा है कि आप इनको कैसे कनेक्ट करोगे, आपका आप कैसे कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करोगे तो आपको जो है रेजिस्टेंस मिलेगा एक बार, एक वैल्यू है आपका नाइन ओम्स का और एक वैल्यू है फोर ओम्स का। यानी कि how you are going to connect, तीन रेजिस्टर है छः ओम, छः ओम, छः ओम के, आप इसको कैसे कनेक्ट करोगे तो आपको एक बार आंसर मिलेगा नाइन ओम्स का और दूसरा आंसर मिलेगा फोर ओम्स का। किन कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करोगे तो आपको ये मिल सकता है नाइन ओम्स और फोर ओम्स। ठीक है गाइस, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर तीनों रजिस्टर को जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है वो सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट कर दिया। ठीक है, क्योंकि आपको यही सवाल तो आने वाला नहीं है। तो अगर कभी भी तीन रजिस्टर देगा और पूछेगा भाई कि क्या पॉसिबिलिटीज़ है कि आप कैसे कनेक्ट करोगे तो आंसर नाइन आएगा, या आप कैसे कनेक्ट करोगे तो आंसर फोर आएगा, या आप कैसे कनेक्ट करोगे तो कोई दूसरा आंसर आएगा, बराबर है। तो तीन रजिस्टर जब होंगे तो आप ये पॉसिबल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट कर सकते हो। पहले मैं इनको समझा देता हूँ। तीन रजिस्टर, ये तीनों किसमें है, एक के बाद एक, एक के बाद एक, ये सीरीज कॉम्बिनेशन की बात हो रही है। तो तीनों का आपने सीरीज में कनेक्ट कर दिया। ठीक है, दूसरा चीज़ क्या है, आप यहाँ देखोगे दो जान को सीरीज में और उन दोनों का जो भी आंसर आएगा, यानी जो भी इन दोनों का रिजल्टेंट होगा, उस रिजल्टेंट को थर्ड के साथ पैरेलल में, दो को सीरीज में और उनके कॉम्बिनेशन, उनके रिजल्टेंट को एक के साथ पैरेलल में, एक ये कॉम्बिनेशन हो गया। यहां पर देखो इसका उल्टा कॉम्बिनेशन क्या है, इसका उल्टा कॉम्बिनेशन दो जन पैरेलल में है और जो भी इनका रिजल्टेंट होगा, इनका जो भी रिजल्टेंट होगा वो रिजल्टेंट इसके साथ सीरीज में, ये दोनों पैरेलल में। पहले ये सॉल्व करेंगे आप लोग, ये सॉल्व करने के बाद जो भी आंसर आएगा उस आंसर को इसके साथ ऐड कर दोगे तो किसमें आ जाएगा, मतलब तो इनका दोनों का जो कॉम्बिनेशन है इसके साथ सीरीज में। ठीक है गाइज, <clears throat> ओके नाउ ये देख लो यहाँ पर ये तीनों के तीनों ए और बी दो ही कॉमन पॉइंट के बीच में कनेक्टेड है, तो ये दोनों लोग किसमें है, तीनों किसमें है, ये पैरेलल में, तो ये पैरेलल का कॉम्बिनेशन है। अपने को आंसर क्या चाहिए गाइस, एक फोर चाहिए, एक नाइन चाहिए। तो अभी ओरली हम बात कर लेते हैं थोड़ा इसके बारे में। फोर चाहिए और आपको नाइन चाहिए। अगर आपके तीनों सीरीज में रहेंगे एक के बाद एक के बाद एक, तो कॉम्बिनेशन क्या होगा,
मतलब एटीन
एटीन। आप तीनों को ऐड कर देते हो, आपको एटीन चाहिए क्या, तो आप इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है।
नहीं।
मेरी बात आ गई समझ में? आप इन तीनों को ऐड कर दोगे तो अठारह आ जाएगा और आपको अठारह आंसर नहीं है।
आगे बात समझ मेरा? तो आप ये कॉम्बिनेशन को ट्राई नहीं करने वाले हो। You just have to add all six plus six plus six, क्योंकि सीरीज में तो अठारह आएगा, ये नहीं चाहिए, तो ये कॉम्बिनेशन आप ट्राई करने वाले नहीं हो, ठीक है। दूसरी बात है, ये सिक्स ओम और सिक्स ओम मिलके कितना हो जाएगा?
Six twelve.
Twelve ohm, बराबर है, क्योंकि ये दोनों सीरीज में है। और ये सिक्स क्या है उसको पैरेलल में, किसको पैरेलल में?
सीरीज
ट्वेल्व को, हाँ किसको पैरेलल में?
twelve
तो ये ट्वेल्व को ये पैरेलल में। अब याद रखो, यानी कि आपके पास एक ट्वेल्व ओम है और एक सिक्स ओम है, ये दोनों किसमें कनेक्टेड है? पैरेलल में। पैरेलल कॉम्बिनेशन की क्या, अ, उसके सिग्निफिकेंस क्या है?
one upon R equals to
नहीं नहीं, आप थोड़ा याद करो ना उसको कि जो उसका रिजल्टेंट होता है पैरेलल का, वो इंडिविजुअल से भी छोटा होता है। याद आया कि नहीं? पैरेलल का जो रिजल्टेंट होता है वो इंडिविजुअल से भी छोटा होता है, बराबर है। यहाँ पर इंडिविजुअल कौन है? सिक्स है और ट्वेल्व है, इनसे कोई छोटा है क्या? इनसे कोई छोटा? अरे भाई nine कैसे?
four four four
कौन है? फोर है। तो देयर इज अ चांस कि ये कॉम्बिनेशन शायद आंसर फोर आ जाए।
हाँ
मेरी बात आ गई समझ में? ओके, इन दोनों का कॉम्बिनेशन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन करेंगे तो कुछ मेरे को लग रहा है थ्री आएगा आंसर।
हाँ
पैरेलल है ना, इसको सॉल्व करो थ्री आएगा, एंड थ्री प्लस सिक्स, तो इससे भी अपना आंसर आ जा रहा है।
हम्म
इसको ऐसे ही करके देख लेंगे, इससे आंसर क्या आ रहा है, है ना, मतलब और छोटा आएगा ये, ये सिक्स है, सिक्स है, सिक्स है, तो सिक्स से तो छोटा ही आने वाला है, दैट इज क्लियर।
हम्म
लेकिन क्या आएगा वो देख लेंगे। स्टार्ट करें? तो ये ट्राई कर रहे हैं क्या हम लोग?
नहीं
नहीं, तो यहाँ पर करते हैं। तो यहाँ पर कैसे बोलेंगे भाई? <clears throat> इसको मान लेते हैं हम आर वन, इसको मान लेते हैं हम are to.
R
किसमें है भाई ये लोग?
series
हाँ, तो ऐसा पहले बताओगे आप अपने एग्जामिनर को कि R one and R two are
connected in series
connected in series.
series
ये थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ पर कंसेप्ट पूरा क्लियर कर देगा। तो ऐसे टाइप का कोई भी दूसरा क्वेश्चन आएगा तो आप आराम से कर लोगे। तो R one and R two are connected in series, therefore R S क्या हो जाएगा? R one plus R one कितना है, are to कितना है, कितना हो गया?
R two six plus six twelve
twelve ohms. तो ये आपको आर एस मिल गया, यानी इन दोनों का रिजल्टेंट, इन दोनों का रिजल्टेंट यहाँ पर हमको मिल गया। अब हम क्या बोलेंगे? आर एस यानी इन दोनों का रिजल्टेंट, एंड इसको अगर मैं आर थ्री बोलूँ तो R S and R three are
connected in parallel parallel
connected in parallel. तो हमारा आर एस इन दोनों का रिजल्टेंट और आर थ्री ये दोनों लोग पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो देयरफॉर इसका आंसर क्या होगा?
twelve plus
<clears throat> डायरेक्ट करूं, दो जाने ना, आर एस है और आर थ्री, तो थोड़ा डायरेक्ट करें इसको, तो हमारा जो आर पी होगा वो हो जाएगा R S into R three upon R S plus R three. ये बताया था ना मैंने आपको फॉर्मूला।
ये वन अपॉन लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है, दो रेजिस्टर है तो लिखने की जरूरत, और यहाँ पर दो ही बचे ना, एक आर एस बचा और एक आर थ्री बचा, ठीक है भाई। तो ये आर पी हो जाएगा, हमारा आर एस कितना है ट्वेल्व, तो twelve into six upon
Twelve six twelve plus six eighteen.
twelve plus six, twelve six जा।
Seventy two.
अच्छा सुनो ना, इसको ऐसा लिख दूँ क्या, ट्वेल्व इंटू सिक्स रहने दूँ और इसको एटीन कर दूँ।
हाँ। हाँ अभी काट।
अब अब कट करते हैं यहाँ पर, तो सिक्स वन जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, हाँ भाई तो आर पी कितना आ गया फोर ओम्स।
सिक्स वन ज़ा थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री फोर ज़ा फोर ओम्स।
तो आपका आंसर क्या होगा, फोर ओम्स के लिए आप कैसे कनेक्ट करोगे, दो को सीरीज में
दो सीरीज
हाँ।
और दोनों के कॉम्बिनेशन को एक के साथ
पैर
एक साथ
पैरेलल में, तो हमको आएगा आंसर फोर ओम्स। क्लियर हो गया।
हाँ।
अब यहाँ चलते हैं, अब यहाँ चल के हम बात करते हैं। तो यहाँ पर कैसे बोलेंगे, इसको हम आर वन मान लेते हैं, इसको हम are to और इसको हम आर थ्री।
Are R
तो ऐसा यहाँ बोलेंगे हम लोग R one and R two,
R one are connecting parallel connecting
therefore R P क्या हो जाए बच्चों, R one into R two upon R one plus R two.
R R one plus R two.
ये मैं समझ रहा हूँ कि आपको आ रहा है समझ में बात, ठीक है।
हाँ।
देयरफॉर आपका आर पी क्या हो जाएगा, six into six upon, यानी six into six upon twelve चलेगा ऐसा।
Six into six six plus six thirty C हाँ। सिक्स वन ज़ा सिक्स टू ज़ा टू थ्री ज़ा थ्री
अच्छा सिक्स वन जा सिक्स, टू वन जा टू, कितना है बच्चों, कौन आया, इन दोनों का कॉम्बिनेशन,
R P
हम्म।
इन दोनों के कॉम्बिनेशन का आंसर कितना आ गया, हाँ इन दोनों के कॉम्बिनेशन का आंसर आ गया थ्री ओम, बराबर।
Two three three
तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो कि अब आरपी है, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है कौन है, आरपी, और इसके बगल में कौन है, आर थ्री।
R R three हाँ।
देखो इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है कंबाइंड होके आरपी बन गया और ये आर थ्री है। अब आरपी और आर थ्री किसमें कनेक्टेड है,
Series
देखो कैसे कनेक्टेड है सीरीज में। तो यहां बोलेंगे
R
RP and R three
are connected in series.
Are connected in series, therefore
R S
R S will be equal to R P plus R three, that is R P कितना है अपना आंसर सिक्स और सॉरी थ्री, और आर थ्री का वैल्यू क्या है सिक्स ओम्स।
R three three six nine.
कितना आ गया आंसर नाइन ओम्स। तो आ गया हमारे दोनों आंसर, यस और नो। नाइन ओम भी आ गया और फोर ओम भी आ गया। तो ऐसे कनेक्ट करेंगे तो नाइन ओम और ऐसे कनेक्ट किया तो फोर ओम। कैसे कनेक्ट किया, टू इन पैरेलल, बराबर, और दोनों इन, इनका कॉम्बिनेशन जो है in series with the other.
and one in
Clear है। यहां पर आंसर क्या आना चाहिए,
तीनों पैरेलल में R one R
तो one upon R P will be equal to one upon R one plus one upon,
R one plus one upon R two plus one upon R.
अब वो वो शॉर्टकट वाला फॉर्मूला ये वाला इस्तेमाल नहीं कर सकते, तीन है ना, हाँ ये सिर्फ फॉर्मूला दो के लिए।
हाँ तीन है।
देखो one upon R P equals to one upon six plus one upon plus one upon six,
Six base same base same
three upon six.
one upon two
तो आर पी कितना हो जाएगा इस
two.
टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। आई बात समझ में?
हाँ।
यस और नो? तो इस तरह से आप आंसर्स को फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर टू है, अगर टू की ज़रूरत होती तो आप तीनों को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। यहाँ पर आंसर एटीन आएगा, तो अगर एटीन की ज़रूरत होती तो आप तीनों को सीरीज में कनेक्ट करते हैं। इज दैट क्लियर? बस ये समझा।